दोस्तों नमस्कार। और दोस्तों नमस्कार इसलिए भी करनी पड़ रही है क्योंकि जितने काले धंधे गोरे लोग हैं, गोरे गोरे छोरे छोरे, वो सब भारतीय जनता पार्टी के अंदर भर गए। भाई भारतीय जनता पार्टी के विधायकों के पास क्यों इतना ज्यादा माल इकट्ठा रहता है ऑक्सीजन का और सारी चीजों का? कोई राज हो तो बता दे साहिब हमको भी। लेकिन यहां तो कहानी दूसरी चल रही है, क्योंकि एक तरफ निर्मला ताई बोलती हैं कि ऑक्सीजन सिलेंडर पर जीएसटी नहीं हटाएंगे तो वो महंगा हो जाए। वाह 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 वाह, तकल्लुफ अंदाज निर्मला ताई का Social media पर काफी ज्यादा वायरल होता रहा, मजाक उड़वाते रहे अपने ज्ञान की। अपने ज्ञान की किस तरह से पुंगी बचाते हैं बीजेपी वाले, उसके लिए अलग से एक कॉमेडी शो बन सकता है। लेकिन कॉमेडी शो मैं यहां करने नहीं आया हूं, लेकिन मैं यहां बात करने आया हूं श्री राम मंदिर के नारे और श्री राम का नारा लगाने वाले, राम मंदिर बनाने वाले उन नेताओं के बारे में जो अपने आप को विश्व हिंदू परिषद का ठेकेदार कहते हैं। तो ऐसे ठेकेदारों की पोल खोलने मैं तीन दिन तक रुका रहा, पूरे सबूत चुपचाप इकट्ठे किए। जल्दबाजी में कहीं गलत न्यूज ना डाल दूं, ये सोच के मैं चुप चुप सा था। चुप चुप सा यूं रहना पड़ता है कि देश में आपातकाल है, बच के रहिए, कब क्या हो जाए, कैसे हो जाए, सोच भी नहीं सकते। लेकिन यहां ऐसे राष्ट्रभक्तों की मैं कहानी आपके बीच लेकर के आया हूं जिन राष्ट्रभक्तों पर शिवराज सिंह चौहान गर्व कर सकते हैं, प्रधानमंत्री मोदी जी गर्व कर सकते हैं, और अमित शाह जैसे लोगों को तो कहना क्या, और हेमंत बिस्व शर्मा का तो कहना क्या, वो भी गर्व कर सकते हैं। वो सारे नेता, चाहे वो रूढ़ी हो चाहे वो, सब गर्व कर सकते हैं, क्योंकि रिकॉर्ड टूट गया यहां, और रिकॉर्ड ऐसा टूटा ऐसा टूटा भैया ब्लास्ट कर गया। लेकिन इसको मीडिया ने नहीं दिखाया, मीडिया ने इस पर दो शब्द भी नहीं बोले। आप सोच रहे होंगे यार पंडित जी काहे को इतना बोल रहे हो यार, खबर बताओ। भाई खबर थोड़ी चटपटेदार मसालेदार होनी चाहिए, तो इसलिए खबर है जबलपुर से, जो खबर आपने सुन ली होगी। लेकिन इसमें नया खुलासा क्या है, ऐसा क्या है कि जो नया खुलासा हो जाएगा और मैं अलग से खबर बता दूंगा। लेकिन साहब जो सरबजीत सिंह मोखा है वो थाने का मेहमान बना हुआ है। सनसनीखेज क्या है वो भी बताऊंगा, लेकिन ये खबर पहले पढ़ लीजिए। एसआईटी उससे पूछताछ कर रही है मोखा से, सरबजीत सिंह मोखा से। सरबजीत सिंह मोखा कौन है बताइए comment करके। सरबजीत सिंह मोखा क्या हंसूं, वारंट निकलते हैं किसी के, बीजेपी वाले के या विश्व हिंदू परिषद के, वो कोरोना पॉजिटिव हो जाता है। तो सरबजीत सिंह का सैंपल लिया और कोरोना पॉजिटिव की रिपोर्ट आ गई। है ना मजे की बात। एक तरफ एक तरफ शिवराज साहब का बयान आ गया था, उस नर पशु का हम संहार कर देंगे, तात जिसने ऐसी गड़बड़ की हो, जिसने रेमडेसिविर के 500 इंजेक्शन अपने अस्पताल में नकली मंगाए हो। जब सवाल बीजेपी के मंत्री से किया गया तब बीजेपी का मंत्री बोलता है कि भाई खोला भी तो हमने, लेकिन गुजरात पुलिस ने खोला। और ताजा जानकारी मैं आपको दे दूं, जिस गुजरात पुलिस के इंस्पेक्टर ने इनके छापा मारा था, वो चाहो तो गूगल करके देख लो, टीम के बारे में पता कर लो, कोई रिपोर्ट आपको नहीं मिलेगी। चलिए बात कर रहे थे सरबजीत सिंह मोखा की, और उसे माइनर अटैक भी आ गया इस बीच। तो भैया मामला तो बहुत गंभीर था, जो आरोप लगाए गए सरबजीत सिंह मोखा पर, उनको मैं यहां दोहराना चाहूंगा। मल्टी स्टेट नकली रेमडेसिविर इंजेक्शन स्कैम में फंसा सिटी अस्पताल का संचालक सरबजीत मोखा गिरफ्तारी से बचने के लिए हर जतन कर रहा है। माइनर अटैक का बहाना बनाकर के खुद अस्पताल में भर्ती मोखा एफआईआर दर्ज होते ही फरार हो गया। शाम को अचानक प्रकट हुआ, इस बार खुद को कोविड संक्रमित बताकर अस्पताल के आईसीयू में भर्ती हो गया। रात भर पहरा दे रहे पुलिस ने रैपिड रिपोर्ट नेगेटिव आते ही उसे मंगलवार गिरफ्तार कर थाने में ले आई। उससे पूछताछ जारी है। जानकारी के अनुसार राज सरबजीत ने झूठ को बेनकाब करने पुलिस ने उसका कोरोना जांच कराया। रैपिड टेस्ट में रिपोर्ट नेगेटिव आई। वहीं आरटीपीसीआर जांच के लिए भी सैंपल लिया गया है। दोनों जांच पुलिस लाइन अस्पताल के चिकित्सकों ने किया है। माइनर अटैक समेत स्वास्थ्य के जांच doctor S K Pandey, doctor L N Patel, doctor Alok Srivastava की टीम ने किया। भाई सेटिंग हो चुकी है। मंगलवार यानी कि आज सुबह साढ़े नौ बजे ओमती पुलिस उसे थाने ले आई, जहां एसआईटी उससे पूछताछ कर रही है। सवालों के जवाब में चुप रहा मौका। आरोपी सरबजीत सिंह मोखा शातिर अपराधियों की तरह पुलिस के एक भी सवाल का जवाब नहीं दिया। पुलिस ने सपन देवस के कबूलनामे और रेमडेसिविर इंजेक्शन के बारे में पूछा, लेकिन उसने जुबान नहीं खोली। ज्यादातर सवालों के जवाब में वह कहता रहा कि उसे कुछ भी नहीं मालूम। हालांकि पुलिस ने पुलिस ने उसे उलझाने पुलिस उसे सवालों में उलझाने का प्रयास करती रही। ये लाइन बहुत इंटरेस्टिंग है जिसने खबर डाली है। पुलिस उसको उलझा रही थी, यानी कि ये जो लाइन है, ये जो समाचार डाला गया है, उसको बचाने के लिए डाला गया है। देखिए ना, प्रिंट मीडिया किस किस तरह से सपोर्ट करता है नर पशुओं को, कथित नर पशुओं को, जिनको शिवराज सिंह चौहान नर पशु बोलते हैं।
बुजुर्ग ने बोला, नकली इंजेक्शन मामला सामने आने के बाद सिटी अस्पताल का संचालक सरबजीत मोखा लोगों के निशाने पर है। एक तरफ जिला अधिवक्ता संघ ने उसका प्रकरण, मतलब उसका केस ही लड़ने से मना कर दिया है वकीलों ने। वहीं देवेंद्र नायडू नाम का एक बुजुर्ग पहुंचा, दावा किया कि अस्पताल प्रबंधन द्वारा नकली इंजेक्शन लगाने के चलते उसके भाई व भाभी की मौत हुई। मौत के बाद मोखा ने पूरा बिल भुगतान करने के बाद ही शव दिए। कितने बेकार के लोग हो आप, मतलब शव जब दोगे, डेड बॉडी जब दोगे जब पूरा भुगतान हो जाएगा। मैं तो उनको बोल रहा हूं छोड़े आते डेड बॉडी, बेटा ले ले, जला दियो और भाई तोड़ फोड़ कर देते। इनको तो डंडे मार के भगाना चाहिए अब, इनकी औकात यही रह गई है। लेकिन नहीं यार, ऐसा मत करना, हिंसा महापाप है, महात्मा गांधी जी ने बोला है। अब साहब 18 संसदीय एसआईटी टीम का गठित कर दी गई है शिवराज सिंह चौहान के द्वारा। जिस व्यक्ति को बाहर निकालना होता है तो ये ड्रामे तो हमने सरकारों के बहुत देखे हैं, और शिवराज सिंह का जो बयान था सुबह वो भी हमने देख लिया, जिसमें बोल रहे थे नर पशु को हम बख्शेंगे नहीं। और 18 सदस्यीय एसआईटी टीम का गठित होना ये बताता है कि 18 लोग जांच करेंगे, फिर जो जांच अपनी रिपोर्ट सौंपेंगे उसमें वोटों के आधार पर सारी चीजें तय होंगी कि किसने खिलाफ लिखी और किसने, कितने लोगों ने उसके समर्थन में लिखा। जाहिर बात है समर्थन में रिपोर्ट सरबजीत सिंह मोखा के आ जाएगी। हाँ, क्योंकि विश्व हिंदू परिषद का नेता जो ठहरा भाई, राम मंदिर आंदोलन में उसका भी तो हाथ होगा। भले ही सारे खालसा उसको आज खालसा कहने पर शर्मिंदा हो रहे होंगे, ऐसे सिख पर जिसने ये काम किया। तल्ख तेवरों में कहा था, एक मई का यह मामला है। मोरबी, हाँ मोरबी जिले की टीम ने नकली रेमडेसिविर की इंजेक्शन का भंडाफोड़ किया। सात लोगों को गिरफ्तार किया गया था और उसके बाद उनकी पूछताछ के आधार पर इंदौर में गिरफ्तार किए गए लोग क्षितिज राय, यश मेहदी और विजय सहजबानी ने सिटी संचालक के स्थापक संचालक सरबजीत मोखा की भूमिका को उजागर कर दिया था। वो गवाह बन गए थे। अब भाई विश्व हिंदू परिषद के लोग हैं तो बचाया तो जाएगा, 18, 19 और 3 सदस्यीय जजों की कमेटी भी बैठ जाएगी, लेकिन यकीन मानिए ये नरपशु बच जाएगा, क्योंकि ये भारतीय जनता पार्टी का पाला हुआ वो कुत्ता है, जो कुत्ता इन्होंने अपनी गोद में पाला हुआ और जो कुत्ता लाशों पर तांडव कर रहा है, लाशों को खा रहा है। नमस्कार, जय हिंद दोस्तों।